जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं मीन राशि के मंथली राशि फल के बारे में कि नवंबर का महीना मीन Pisces के लिए कैसा जाने वाला है, कैसी रहेगी मीन राशि की धन की, स्वास्थ्य की, उनके परिवार के, उनके दाम्पत्य जीवन, उनके करियर की स्थिति, इसके बारे में डिटेल में मित्रों इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। सबसे पहले नवंबर में जानते हैं हेल्थ के बारे में। तो हेल्थ के बारे में बात करें तो गुरु वक्री यानी आपके राशि के स्वामी वक्री वृषभ राशि में रहेंगे तो नवंबर का महीना खूब आप आध्यात्मिक होने वाले हैं, खूब मंदिर तीर्थ की यात्रा होगी, गुरु के आश्रम में दर्शन होंगे, यानी काफ़ी आध्यात्मिक भी आप रहने वाले हैं। साथ ही साथ योगा जिम आप ज्वाइन करने वाले हैं, अपने आप को हेल्थ मतलब अपने आप को फिट करने के लिए कुछ ना कुछ आप प्रयोग करने वाले हैं, कुछ ना कुछ सकारात्मक कदम लेने वाले हैं। तो हेल्थ के वाइज नवंबर का महीना बहुत अच्छा है। धन की स्थिति, फाइनेंस के बारे में बात करें तो धन का फ्लो वैसे तो नवंबर के महीने में ठीक है, जो भी आप इनकम कर रहे हैं उससे इनकम आती ही रहेगी, लेकिन धन के स्वामी मंगल है और मंगल नीच राशि के होने से खर्चे बहुत होंगे, यानी संतान पे आपका खर्चा होगा नवंबर के महीने में, परिवार के सदस्यों पे नवंबर के महीने में खर्चा होगा। तीसरा, कोई भौतिक वस्तु खरीदने पे, वाहन पे, कंप्यूटर पे या मोबाइल पे आपका धन खर्च होगा, तो खर्चे में वृद्धि रहेगी या कुछ रेनोवेशन पे आपका धन खर्च होगा। धन का फ्लो वही रहेगा, यानी आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया वाली स्थिति आपकी हो सकती है। हो सकता है किसी से मांगना भी आपको पड़ जाए। परिवार के बारे में अगर हम मीन राशि के बारे में बात करें तो परिवार की स्थिति बहुत ही अच्छी है। कहीं ना कहीं घर के अंदर जो फैमिली मेम्बर है वो कोई खुशखबरी आपको नवंबर में दे सकते हैं। परिवार के अंदर रुका हुआ विवाह शादी का काम बनता हुआ नजर आ रहा है। फैमिली मेम्बर का कोई भी करियर से या पर्सनल विवाह शादी से रुका हुआ काम बनता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही साथ परिवार के साथ में विवाह शादी फंक्शन में जाने का योग भी बनता है, यानी पारिवारिक स्थिति नवंबर के महीने में बहुत ही अच्छी है।
मेरा नाम निर्मल गोयल है और मैं गुरुजी प्रकाश जोशी जी का प्रोग्राम देखती थी और मेरे घर में पहले बहुत तंगी थी और मेरे पति जो थे बहुत अंधविश्वासी थे। हमारे घर में बहुत खाने की भी टोटे हो गए थे। जब से मैंने इनका प्रोग्राम देखा है तो मैं इनके संपर्क में आई हूँ और अपने पति को भी लेके इनके पास आई थी और जब से मैं इनके संपर्क में आई हूँ मेरे पति का कारोबार बहुत ही अच्छा चल गया है और मेरे घर में मेरे बच्चे भी बहुत बड़े ओहदे पे चल गए खड़े हैं और मेरा मतलब कि घर में खुशहाली आ गई है और मैं प्रकाश जोशी जी को कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ।
बात करें मीन राशि के संतान के बारे में तो संतान के लिए नवंबर का महीना, चाहे बड़ी संतान है चाहे छोटी संतान है, बहुत अच्छा नहीं है। हल्की चोट लगने के प्रॉब्लम के योग बनते हैं, एलर्जी की समस्या, कुछ नुकसान आपकी संतान कर सकती है, बड़ी संतान भी कुछ नुकसान कर सकती है और छोटी संतान भी कुछ आपका नुकसान कर सकती है, कुछ ऐसे कदम उठा सकती है संतान जिससे कि आपको भरपाई करनी पड़ सकती है, क्योंकि खर्चे वाला महीना तो नवंबर है आपका है ही।
अब बात कर लेते हैं विद्यार्थी स्टूडेंट के बारे में। तो स्टूडेंट को तीन बड़े नुकसान नवंबर में हो सकते हैं मीन राशि वाले स्टूडेंट के। पहला, पेट संबंधी प्रॉब्लम आपको रह सकती है या हल्की आपको चोट लग सकती है नवंबर के महीने में। दूसरा, वाहन पे खर्चा, वाहन खराब या वाहन का चालान कट सकता है। तीसरा देखा जाए तो कोई माता पिता से आपका वाद विवाद रह सकता है, परिवारजनों से आपके वाद विवाद रहते हैं। तो नवंबर का महीना विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा नज़र नहीं आ रहा है। बात करें मीन राशि वाले उनकी जो नौकरी करते हैं तो नौकरी में नवंबर का महीना दो भागों में बढ़ता है, यानी एक तारीख से लेकर पंद्रह नवंबर तक कहीं ना कहीं शनि यहाँ पर वक्री ही रहेंगे, जिसका इफेक्ट जॉब वालों को मिलेगा। कहीं ना कहीं बॉस की नाराज़गी का सामना आपको करना पड़ेगा और काम में बड़ी गलती आपसे हो सकती है जिसका जिसका दंड आपको मिल सकता है, काम में कठिनाई हो सकती है, बहुत कुछ डांट आपको मिल सकती है पंद्रह नवंबर तक, यानी कोई बड़ी गलती के कारण आपको कुछ ना कुछ डांट मिल सकती है। तो कहीं ना कहीं कठिनाई बड़े पंद्रह नवंबर तक नौकरी वालों के लिए रहेंगे। सोलह तारीख से तीस नवंबर के बीच में सूर्यदेव चले जाएंगे वृश्चिक राशि में। यहाँ से नौकरी में जो टेंशन है, कठिनाई है, वो थोड़ी कम होती हुई नजर आएगी। सेल आपकी बढ़ जाएगी। सेल के लिए जो प्रयास आप कर रहे थे वो अब सफल होते हुए नजर आ रहे हैं। काम के सिलसिले से आपको ऑफिस वाले किसी सरकारी कार्यालय में भेज सकते हैं, सरकारी दफ्तर के चक्कर आपको या कोर्ट के या इस तरह के सरकारी इंस्टीट्यूट के चक्कर आपको काम के लिए भेजा जा सकता है, आपको काटने पड़ सकते हैं। तो कुल मिला के नौकरी वालों के लिए आधा महीना खराब, आधा महीना ठीक है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वाले उनकी जो दाम्पत्य जीवन में, यानी प्रेमी प्रेमिका जिसको हम लव कपल कहते हैं, या पति पत्नी, कहीं ना कहीं ये नवंबर का पूरा का पूरा महीना, जी हाँ पूरा महीना आ, कहीं ना कहीं पार्टनर आप पे शक करने वाला है, आपकी बातों पे बिलीव नहीं करेगा, आपसे आर्गुमेंट करता रहेगा। आप एक महसूस करोगे कि पार्टनर को आपकी हर बात पे डाउट है, हर बात में संचय करेगा, प्रूफ मांगेगा आपसे। दूसरा देखा जाए तो परिवार से किसी टॉपिक को लेकर पार्टनर के विवाद बढ़ जाएंगे। आप पहले तो पार्टनर के विवाद आपके परिवार के सदस्य से होंगे, फिर उसी टॉपिक को आगे बढ़ के आप दोनों में भी मतभेद होने शुरू हो जाएंगे। यानी नवंबर का महीना वाद विवाद वाला ही पार्टनर से रहने वाला है और पार्टनर को बैक पेन या स्पॉन्डिलाइटिस, सर्वाइकल की समस्या रह सकती है। तो कहीं ना कहीं दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ बहुत अच्छी नहीं है नवंबर के महीने में। अब बात कर लेते हैं उनकी जो अब अपना व्यापार करते हैं, जो अपनी दुकान, जो अपनी फैक्ट्री चलाते हैं, उनका नवंबर का महीना कैसा रहेगा। तो कहीं ना कहीं बृहस्पति वक्री का प्रभाव आप पे आ जाएगा। कहीं ना कहीं जो आप काम को अच्छा करने के लिए जो प्रयास कर रहे थे आप सफल होंगे। आपको बड़ा कॉन्ट्रैक्ट आपको मिलेगा, काम में तेजी होगी, बड़ा ऑर्डर आपको मिलेगा। कहीं ना कहीं आप अपने काम को बढ़ाने के लिए कुछ मार्केटिंग भी करने वाले हैं, उसका सहारा लेंगे, विज्ञापन का सहारा लेंगे, सोशल मीडिया में कुछ मार्केटिंग आप करेंगे जिसका लाभ आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो कुल मिला के बहुत कुछ चीज़ आप सीखेंगे भी, यानी कुछ ऑनलाइन, कुछ प्रोग्राम, कैसे अपने काम को बढ़ाएं, किस तरह से मैनेजमेंट सही करें, उसके लिए आप कुछ क्लासें भी लेंगे अपने मैनेजमेंट को ठीक करने के लिए, यानी सीखने वाला और कुछ नया कहते हैं ना करने वाला आपका नवंबर का महीना रहेगा और काम के लिए अच्छा महीना, सीख के लिए अच्छा महीना रहने वाला है। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।